इस वीडियो में हम आपको कुछ आपके नाम का इस टाइप का डीपी जो प्रोफाइल फोटो एडिट करना आपको सिखाने वाले हैं। एआई की मदद से हम इस टाइप का नाम के अंदर इस टाइप का जो इमेज हम जनरेट करने वाले हैं। बिल्कुल इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। जो ये इंस्टाग्राम पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है, आप आपके नाम का इस टाइप का बना सकते हैं। वॉइस का फोटो होगा जो आप इस टाइप का आप देख सकते हैं, लोगो टाइप में भी आप कह सकते हैं, बिल्कुल एक 3D logo टाइप के अंदर प्रोफाइल पिक्चर पर कहीं पर भी आप लगा सकते हैं। बहुत ही तरह गजब तरीके से लग रहा है। तो किस तरीके से आप अपने खुद के नाम का बनाएंगे ऐसा आज के इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं। वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखना है, आपको स्टेप बाय स्टेप में जानकारी दे दूंगा कि किस तरीके से ऐसा जो है आपको वो एडिट करना है अपने नाम का इमेज, वो कंप्लीट आपको इस वीडियो को देखने के बाद ही समझ में आएगा। बिना स्किप किए अगर आप वीडियो को देख लेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में नहीं आने वाली। तो चलती है, चलिए मैं चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और कंप्लीटली आपको इस तरह का जो लोगो है नेम वाला वो एडिट करना आपको सिखाता हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
यहाँ पर मैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको एक वेबसाइट का मैं लिंक दे दूंगा या फिर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको वो वेबसाइट मिल जाएगी। आप लिखेंगे बी I N G, तो यहाँ पर ये आ जाएगा ai image generator. इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरह की वेबसाइट ओपन होगी। यहाँ पर image creator from Microsoft designer, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरीके से आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आपको ज्वाइन एंड क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। इसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आप किसी अदर ईमेल का यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसके अंदर आप जितनी चाहे उतनी मेल यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी ईमेल मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, जिसमें आपको हर तरह की ईमेल मिल जाएगी जिसका आप यूज कर सकते हैं। जैसे ये वाली ईमेल है तो यहाँ पर आप कॉपी पे क्लिक कर देंगे, ईमेल कॉपी हो जाएगी। चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर, यहाँ पर जो यहाँ पर क्रिएट पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर नो अकाउंट क्रिएट वन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर उस ईमेल को आपको पेस्ट कर देना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ आपसे फर्स्ट नाम लास्ट नाम पूछ रहा है तो आप कुछ भी अपने हिसाब से डाल देना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंट्री में जो भी आपकी कंट्री है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ के अंदर अपने हिसाब से कोई भी एज डाल देंगे, लेकिन वो अठारह ऊपर साल से ऊपर होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर जो हमने एक ईमेल डाली जो उस पर एक कोड सेंड किया गया है, तो आप इसी एप्लीकेशन में आएंगे। यहाँ पर आपको इनबॉक्स का ऑप्शन देखिएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपको सबसे ऊपर जो मेल मिलेगा इस पर क्लिक करना है। इसमें एक कोड हमें मिल गया है, इसको कॉपी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर रिटर्न आएंगे और कोड को पेस्ट करके आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। हमारा अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हमें एक बार कैप्चर जो है वो यहाँ पर वेरीफाई करना पड़ेगा, तो वो मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से उसे वेरीफाई करना है। थोड़ा सा हमें यहाँ पर वेट कर लेना है। क्रिएट अकाउंट यहाँ पर आ रहा है।
तो यहाँ पर ये, यहाँ पर इस कैप्चर को आपको फिल करना है, यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने दो इमेज दिख रहा है। तो यह जो इधर हाथ वाला इमेज है, ये जिस पोजीशन में है इस कार को भी उसी पोजीशन में रखना होगा। इसके लिए दो एरो है, तो यहाँ पर आप किसी भी एक एरो पर क्लिक करेंगे, ये सेम साइज में आ गई तो आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, आपका अकाउंट सक्सेसफुली बन जाएगा। उसके बाद ये कुछ भी नहीं करना है, ऑटोमेटिकली आपको आगे रिडायरेक्ट कर देगा जहाँ पर हम अपना काम करेंगे और अपना लोगो बनाएंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको टोटल दो टेक्स्ट देने वाला हूँ अलग-अलग, जिनमें मैंने सब कुछ लिख रखा है। उसमें आपको क्या चीज़ चेंज करनी है क्या नहीं करना है वो मैं आपको कंप्लीट अभी बता दूंगा। यहाँ पर मैंने दोनों टेक्स्ट को Telegram पर मैं आपको सेंड कर दूंगा, तो आप Telegram चैनल को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो अभी जाके ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे ऊपर वाला टेक्स्ट हम इसको यहाँ पर सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आके इसको पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद आपको ज्वाइन एंड क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, थोड़ा सा वेट करना है। ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपका जो लोगो है वो बिल्कुल कंप्लीट क्रिएट होके आ जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट ले रहा है, उसके बाद ये क्रिएट होके आ जाएगा। आप देखेंगे हमारे नाम का यहाँ पर इस टाइप का लोगो यहाँ पर बन के कंप्लीट हो चुका है, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा गजब लग रहा है। सिर्फ इस पर क्लिक करना है। सो फाइनली आप देखेंगे हमारा लोगो यहाँ पर आ चुका है। आपको यहाँ पर थ्री लाइन पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक कर देना है, ये डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पर ये सेकंड है, इस पर क्लिक करना है, इस पर भी यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर थर्ड ये मिलेगा, इसको भी हम यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे। काफ़ी अलग-अलग डिज़ाइन के हमें मिल चुके हैं। यहाँ पर फोर हमें यह वाला मिला है, इस पर भी हम क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी गजब तरह के जो हमारे नाम के लोगो है वो यहाँ पर क्रिएट हो, हो चुके हैं। ठीक है, अभी जो सेकंड वाला टेक्स्ट हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पर हम इसको ऊपर जो टेक्स्ट है इस पर हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, इसे हम ऑल सेलेक्ट करके हटा देंगे, उस टेक्स्ट को पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर मैंने अपना नाम लिखा रखा है अभय, बाकी इसमें कुछ भी हमने चेंज नहीं किया है। आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है, आपको सिर्फ आपका जो नाम है यहाँ पर रिप्लेस कर देना है मेरे नाम की जगह पर। ऑटोमेटिकली आपका जो लोगो है वो कंप्लीट बन जाएगा, बिल्कुल 3D में किंग टाइप का, बिल्कुल बहुत ही गजब लगेगा। तो थोड़ा सा वेट करना है, ये भी हमारा जो है बन के बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। हमने जो पहले क्रिएट किया वो हमें नीचे मिल जाएगा, जैसे आप क्लिक करके फिर से चाहें तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। सो फाइनली आप देखेंगे हमारा ये लोगो भी बिल्कुल कंप्लीट बन चुका है। इस पर आपको क्लिक करना है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस टाइप का लोगो कंप्लीट है। थ्री लाइन पे क्लिक करके डाउनलोड क्लिक कर देंगे, स्क्रॉल करेंगे तो दूसरा लोगो ये वाला है, इसे भी आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ये वाला लोगो है, इस पर भी आप क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। टोटल हमें यहाँ पर चार लोगो मिल चुके हैं जिन्हें हमने क्लिक करके डाउनलोड कर लिया, जो कि बहुत ही गजब। तो इस टाइप का आप इस तरीके से लोगो बना सकते हैं अपने नाम का 3D के अंदर, जिसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। तो ये दोनों टेक्स्ट आपको मैं Telegram पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो Telegram पर जाके ज्वाइन कर लेना जल्दी से, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर कर देना।